Hello students, question number 11 का second part, now the again proved it in determinant x plus y plus 2z, z, z, x, y plus z, 2x, x and the third column is y, y, z plus x, plus 2y and the RHS is 2 in multiply, in bracket x plus y plus z का whole Q, ठीक है? हमने LHS part लिया है, हमने operation क्या लगाया यहां पर? C1 में, मतलब column में लगाया, C2 भी plus कर दिया, C3 भी plus कर दिया C1 में, ठीक है? यह operation column में ही apply होगा, तो देखो, यहां x, यह x, 2x, y, y, 2y, 2z पहले से ही था, as it is, यहां z, z, 2z, y plus y, कितना हो गया? 2y, 2x, again, यह z plus x, z plus x, 2y, तो यह गया 2x, 2y, 2z, बाकि 3rd column और 3rd row, 2nd column और 3rd column as it is रहेगा, जैसे यह था, यहां से क्या common आ रहा है? 2x plus 2y plus 2z, common आ गया, यहां इन तीनों की place पे क्या बचा? 1, 1, 1, बाकि यह दो no term as it is, अब triple 1 है, तो अगें हम क्या करेंगे? कि 2 0 बनाएंगे, तो मैं क्या करूंग 3 को मैंनस करा, तो देखो, यह वाला 1 मैंनस करूंगी तो 0, यह वाला x मैंनस करूंगी तो 0, बाकि यह term मैंनस करूंगी, तो देखो, यह 1 मैंनस 1 कितना हो गया 0, x मैंनस x कितना हो गया 0, y मैंसे यह term मैंनस करी, तो मैंनस का z, मैंनस का x, मैंनस का 2y, और यह plus का y था, तो क् बचा माइनस का x, माइनस का y, माइनस का z, अब आप बाकी की second row, second column as it is रहगा, अब आप देखोगे कि यहाँ दो 0 आ गए, इसके लिए open करेंगे, तो यहाँ तीनो माइनस के, तो माइनस common ले लू तो तीनो काई के हो जाएंगे, प्लस के, तो यहाँ से मैने यह माइनस भार ले लिए और x प्लस y प्लस z के लिए open करा, मतलब इस element के लिए, तो जब इस element के लिए open करूंगे, तो यह row और यह column छोड़ देंगे, determinant क्या बचेगा, 1,1, y प्लस z प्लस 2x और x, बचा, फिर इसका multiply यहाँ करेंगे, तो इसका यहाँ करा, तो x माइनस इसका यहाँ करेंगे, तो माइनस का y, माइनस का z, माइनस का 2x, इस 2x में से x माइनस करा, तो किता बचा माइनस का x, अगें टीनो माइनस है, इन तीनो मे देखता हुआ है थ्री टाइमस इट मेंस टू इन ब्रेकेड एक्स प्लस य प्लस जेट का होल क्यूब और यही क्या है हमारे लिए आरेज़ हैंस प्रूब